हाय दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? दोस्तों, टीवी सीरियल अनुपमा में गुरुमा मालती देवी और अनुपमा के बीच तीखी तकरार देखने को मिल रही है। गुरुमा अब पीछे नहीं हट रही है। बता दें कि सीरियल में दिखाया गया था कि अनुपमा के जाने के बाद वो अनुज के कान भरने लगती है। मालती देवी अनुपमा और अनुज के बीच में दूरियां पैदा कर रही है, जिसके लिए वो Chhoti Anu का भी इस्तेमाल कर रही है ताकि अनुज को अनुपमा के खिलाफ भड़का सके। बता दें कि वो अनुज से ऐसी बातें कहेगी जिससे अनुज भी हैरान और सोच में पड़ जाएगा। वह अनुपमा के खिलाफ सोचने पर मजबूर होने लगेगा। बीते एपिसोड में दिखाया ये गया था कि अनुपमा दिवाली की मिठाई लेकर शाह हाउस जाती है। शाह हाउस पहुंचने के बाद अनुपमा को ये पता लगता है कि बाबूजी और बा ने दिवाली की मिठाइयों का ऑर्डर लिया है। आज एपिसोड की शुरुआत भी वहीं से होने वाली है। अनुपमा बा और बाबूजी की मदद करने लगेगी, वो भी मिठाई बनाएगी। बा बाबूजी मिठाइयों को डिब्बे में पैक कर रहे होंगे तो काव्या डिब्बों को टेप से बंद कर रही होगी। सारे डिब्बे पैक हो जाने के बाद अनुपमा ड्राइवर के साथ मिलकर इन्हें लोगों के घर जाकर डिलीवर करती है। तभी रास्ते में डांस एकेडमी भी पड़ती है। अनुपमा डिम्पी से मिलने जाएगी। ऐसे में टीटू अनुपमा से बोलेगा कि आपकी कार इस गली में नहीं जाएगी, आप वहां तक पैदल पैदल करके जाएं और डिलीवर करें। चलो मैं आपको स्कूटर में लेकर आता हूँ। अनुपमा काफ़ी इमोशनल भी हो जाएगी। अनुपमा को समर की याद आने लगेगी। ऐसे में अनुपमा मान भी जाएगी। बता दें कि अनुपमा जहां बा और बाबूजी की मदद करने के लिए डोर टू डोर दिवाली की मिठाइयों की डिलीवरी कर रही है, तो दूसरी तरफ वनराज भी काफ़ी इमोशनल हो जाएगा। वो काव्या से बात करने की कोशिश करेगा और अपनी बातों को शेयर करेगा। काव्या वनराज को समझाएगी और साथ ही शाह हाउस को संभालने की कोशिश करेगी। वहीं दूसरी तरफ गुरुमा मालती देवी कपाड़िया हाउस को तोड़ने की कोशिश करती रहेगी। अनुपमा के जाते ही गुरुमा अनुज से बात करेगी। वो कहेगी कि मैं छोटी के स्कूल पहुंची थी, जहां मुझे पता चला कि छोटी इन्वायरमेंटल स्टडीज में काफ़ी कमज़ोर है। वहीं अनुज कहेगा कि कमज़ोर, लेकिन अनुपमा तो छोटी की पढ़ाई का पूरा ख्याल रखती है, उसने तो कभी ऐसी कोई बात नहीं बताई। ऐसे में गुरु माँ का मौका मिल जाता है और वो नहले पर टहला मारेगी। गुरु माँ कहेगी कि मैं इतनी पढ़ी लिखी हूँ, मुझे ही छोटी की पढ़ाई समझ नहीं आती, तो अनुपमा को कितनी दिक्कत आती होगी। उसके पास तो काफ़ी सारा काम भी है। Kapadia house, Shah house, dance academy, office, क्या क्या देख सकती है अनुपमा। मुझे लगता है कि हमें छोटी के लिए एक ट्यूटर रख लेना चाहिए। ऐसे में अनुज वाकई में सोचने लगेगा। अनुज से बात करने के बाद गुरुमा अपनी शिष्या के यहाँ चली जाएगी। तभी अनुपमा वहां दिवाली की मिठाई लेकर पहुंचेगी, क्योंकि अनुपमा तो डिलीवरी कर रही है। ऐसे में गुरुमा अनुपमा को देखकर काफ़ी हैरान भी रह जाएगी। वो अपनी शिष्या से कहेगी कि अनुपमा को समाज सेवा का बड़ा शौक है। हालांकि अनुपमा ये साफ कर देगी कि वो समाज सेवा नहीं बल्कि अपने घर का भी काम कर रही है। ऐसे में गुरु माँ भड़क जाएगी। फिलहाल क्या लगता है आपको, कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइएगा।